ओए, दो कप होट कोफी ला, जल्दी! मैं वेटर नहीं हूँ अच्छा, तो ये डाउन मार्केट कपड़े पहने हुए, तो वेटर नहीं तो क्या, कॉलेज का प्रिंसिपल है? लकी जिस कॉलेज में पढ़ता था, वहाँ सिर्फ शहर के अमीरों के बच्चे पढ़ते थे, गरीब तो छोडो किसी मिडल क्लास के बच्चे भी वहाँ पढ़ नहीं सकते थे, मगर एक नए रूल के कारण लकी को स्कॉलर्शिप मिली थी, और अपनी टालेंट के दम पर उसे वहाँ एडमिशन मिल गया था, बिल्कुल साधारन से कपड़े, कहीं फटे तो कहीं रफू किये कपड़े और चपल पहने हुए लकी कॉलेज आता था, रोज वहाँ पढ़ने वाली अमीरों की बिकड़ी ओलादें लकी का ऐसे ही मजाग बना दी, खास कर शालिनी नाम की ल निकल गई आवा, आज बेचारे राजकुमार को पैदल ही घर जाना पड़ेगा लकी समझ गया था कि ये शालिनी और उसके दोस्तों का काम है, लेकिन वो चुप-चाप अपनी पंचर साइकल लेकर वहाँ से जाने लगा उसके फेक दिये, ए, पंचर बनवाले ना, मगर तभी न जाने क्या हुआ कि शालिनी के पापा कार का दर्वाजा खोल कर उत्रे और लकी के सामने हाथ जोड़े खड़े हो गए, अरे सर आप भी इसी कॉलेज में पढ़ते हैं, शालिनी के इस हरकत को माफ कर दीजेगा, पर पहले की शालिनी कुछ समझ पाती, उसके पापा लकी को लेकर कार दगाए और भूले, शालिनी बेटा, तुम इस कार सुत्रो, मैंने हमारे लिए दूसरी कार मंगा ली है, इस कार से इन्हें जाने दो, वाट, पापा अपस भीक मंगे को इस कार में भेज कर खुद दूप म शालिनी कुछ समझ नहीं पारी थी, आखिर कौन है ये लकी, क्या संबंध है शालिनी के पापा का उससे, आखिर क्यों लकी कॉलेज में इस तरह आता है, क्या होगा जब कॉलेज के बाकी अमीरजादों के बीच लकी का रास खुलेगा, सुनिए एक हैरान कर देने वाली कहा जानी इंस्टा मिलियनेर और जानिये लकी का सच